हेलो आपके लिए लाई हूँ 10th क्लास हिस्ट्री के लेसन नंबर 4 के इंपोर्ट टेक्शल कोशन तो आज का हमारा कोशन है कि इस्ट इंडिया कंपणी ने कैसे जो इंडियन वीवर्स थे उनसे सेक्योर किया कि वह कोटन और सिल्क का जो कपड़ा रेगुलरली इंडियन जो क्लोथ ट्रेडर के साथ उनको क्या करें खतम करें और एस्टेबलिश करें एक डिरेक्ट कंट्रोल के उपर इंडियन वीवर्स की उपर इसलिए उन्होंने क्या किया था गोम्थाज को एपॉइंट किया था ताकि वह सुपर्वाइज कर सकें कि इनको भुनकरों को उनस इंडिया में इंक्रीज़ शॉर्स फ्रिय वर्ट वार के बाद उसे पहले कम थी अब क्या हुआ था जो फ्रस्ट वंड वार खोशो कब ऊहिए अनिस जो चोदा में अब इससे पहले क्या था जो इंडिया इंडिया की वह काफी ज़दा स्लों हो kung यह दो ही जैसे ही वार पर पादन था वो सिरफ पिटिश आर्मी की द्रूरतों को ही फुलफिल कर सकता तो इसके कान क्या हो गया इंटिब्इच संस्राइब बहार का माल आना बंद ओक ही जिसके कान इंडीन जो टेक्स्टायल थी उनके लिए उनको इंडिया इंडियन मिल्स के उपर डिपेंड होना पड़ा कि वहां से वो अब अपनी बिटिश आर्मी की ज़ूरतों को फुल्फिल करने लगे जैसे कि आर्मी के लिए जूट बैग, क्लोथ, यूनिफॉर्म, टैंट्स, लैदर बूट, होर्स और जो मूल, सैडल्स होत और बर्कर्स को काफी लंबे समय तक काम करने के लिए कहा गया, जिसके कान क्या हो गया, जो इंडिया की इंडिस्टिल प्रोडक्शन थी, वो काफी ज़्यादा इंक्रीज होगी, अफ्टर, फरस्ट,